आज की जय। आज भगवान श्री परशुराम जी महाराज जी का जन्मोत्सव पूरे ब्रह्मांड में बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसी उपलक्ष्य में आज मुझे सुनाते हुए बड़ा हर्ष हो रहा है कि हमारा जो श्री राधा कृष्ण मंदिर के और प्राणापिंड चौक नाम से विख्यात हमारा चौक था, उसका नाम जो है आज नामकरण जो हुआ वह श्री भगवान परशुराम जी महाराज जी के नाम से उस चौक का नामकरण हुआ, जिसमें शहर के तमाम बुद्धिजीवी समाज, सर्व समाज के लोगों ने भाग लिया। सर्वसहमति से इतना अच्छा प्रवीण शास्त्री जी द्वारा मंत्रों के द्वारा वहाँ पे पूजा अर्चना हुई और आज शाम आठ बजे आरती का आयोजन है कि वहाँ भगवान परशुराम जी की आरती होगी। इस चौक के अंदर मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आर एस पुरा म्युनिसिपल कॉरपोरेट कमेटी के पूरे जितने वार्ड मेंबर हैं और विशेष करके चेयरमैन और उपाध्यक्ष श्रीमान अशोक कुमार जी का, कि जिनके प्रयास से, रेजुलेशन से ये नाम जो है भगवान श्री परशुराम चौक रखा गया। और बड़े हर्षोल्लास के साथ आपने देखा कि आज एक बड़ी सुंदर झांकी निकाली गई, रैली निकाली गई। लोगों ने अपने हाथ में ध्वजा लिए थे, नौजवानों ने मोटरसाइकिल, स्कूटर, कारों पे आए। ये काफिला जो है पूरे शहर से होता हुआ आज यहाँ संपन्न हुआ और भगवान श्री परशुराम जी महाराज चौक का नाम जो रखा गया, उसमें तमाम यहाँ के पूर्व में उपाध्यक्ष श्री किशोर जी, पूर्व में उपाध्यक्ष श्री लब्बाराम जी और जितने हमारे बुद्धिजीवी हैं अशोक शर्मा जी और राजकुमार सनोत्रा जी, ऐसे लोग जितने हमारे बीच में थे, आज उन्होंने विधिवत तरीके से और मुझे वहाँ पे विशेष रूप में जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इसमें मुख्य रूप तो होता नहीं, तो उनके हम चरण धूल के बताए हैं। लेकिन एक बात बताएं कि जो चारों जुग प्रताप तुम्हारा हनुमान जी के लिए कहा जाता है, इसी तरह जे भी चारों जुग में अमर अजर चिरंजीवी भगवान श्री परशुराम जी महाराज, जिनका दिन आज अक्षय तृतीय भी आज है, उसको भी हम मनाने जा रहे हैं। और इसको लेकर के आज आप देखो कि बड़ा भव्य ये मंजर था देखने का कि भगवान परशुराम जी आज। और दूसरा आर एस पुरा के अंदर आज श्री जगन्नाथ जी महाराज चार बजे जहाँ पे उनका आगमन होगा, पूरा शहर उनके स्वागत के लिए आंखें बिछाए खड़ा है। और शाम को आठ साढ़े आठ बजे आरती होगी और सुबह चार बजे मंगला आरती होगी। उसको लेकर के कल आर एस पुरा परिक्रमा जो है भगवान जगन्नाथ जी को कराई जाएगी, जगन्नाथ जी की परिक्रमा की जाएगी। इसको लेकर के सभी लोग आएँ और बढ़ चढ़ के भाग लें। बोलिए भगवान परशुराम जी महाराज की।